नमस्कार दोस्तों, तो आपका स्वागत है हमारे चैनल ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। सो आज मैं आपके लेके आया हूँ MOCK TEST नंबर वन, जिसमें हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि हिमाचल प्रदेश में होने वाले किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगे। तो वीडियो के लास्ट में आपको अपना स्कोर जरूर शेयर करना है कि आपने कितना स्कोर किया। सो, आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लाते रहते हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। सो, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, बाबा कांशीराम को पहाड़ी गांधी की उपाधि किसने दी थी? तो आपके ऑप्शन है पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, सरदार पटेल, लाल बहादुर शास्त्री। तो बताइए इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Pandit Jawaharlal Nehru. Okay, Baba Kanshiram से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन्हें पहाड़ा दी बुलबुल की उपाधि किसने दी? तो आपका आंसर होगा सरोजनी नायडू। ठीक है जी। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु घंटाल मठ हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो बताया इसका आंसर क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लाहौल स्पीति। ठीक है जी। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबा बड़भाग सिंह मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो आपका ऑप्शन है बिलासपुर, ऊना, हमीरपुर, कांगड़ा। तो बताइए इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ऊना जिला में। ठीक है जी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकरी हिमाचल प्रदेश के किस स्थान के लोगों का लोक नृत्य है? तो आपका ऑप्शन है नाहन, मनाली, कंडाघाट, चंबा। तो बताइए इसका क्या आंसर है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चंबा। ठीक है जी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय पर लाल छाया पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो आपका ऑप्शन है रणजोर सिंह, एलसी पांडे, शांता कुमार, एलसी पार्थी। तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर है option number C, Shanta Kumar ji ने। तो इन्होंने कुछ और भी महत्वपूर्ण पुस्तकें लिखी है, तो उन्हें भी डिस्कस कर लेते हैं। तो इन्होंने लिखी आपकी लाजो, धरती है बलिदान की और पहाड़ बेगाने नहीं होगे। तो ये सभी पुस्तकें शांता कुमार जी ने लिखी है। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कितने नगर निगम कार्यशील है? तो आपका ऑप्शन है दो, तीन, पांच, दस। तो बताया इसका आंसर क्या है?
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पाँच। ठीक है, और ये कौन कौन से है? तो इनमें आते हैं आपके शिमला, धर्मशाला, पालमपुर, सोलन और मंडी। ठीक है जी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में किस जल विद्युत परियोजना की उच्चतम जनन क्षमता है? तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पार्वती। ठीक है जी, और ये किस नदी पर बनी है? तो ये बनी आपकी व्यास नदी पर। ठीक है, और इसकी जल विद्युत क्षमता कितनी है? तो इसकी क्षमता है दो हज़ार इक्यावन मेगावाट। ठीक है जी, आपको यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी दिया है कड़छम वांगटू। तो इसकी क्षमता कितनी है? तो इसकी क्षमता आपकी हजार मेगावाट। ठीक है जी, और ये सतलुज रिवर पर बनी है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है नाथपा जाखड़ी, तो इसकी कैपेसिटी है 1500 मेगावाट। ठीक है, और किस नदी पर बनी है? तो यह भी बनी है सतलुज रिवर पर। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी है बुद्दिल, तो ये बनी आपकी रावी रिवर पर और इसकी कैपेसिटी है 70 मेगावाट। ठीक है जी, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Himswan programme was launched in HP on. Himachal Pradesh में हिमस्वान कार्यक्रम प्रारंभ किया गया, तो बताया इसका आंसर क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 5 फरवरी 2008। ठीक है जी, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैनिक स्कूल हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? तो आपके ऑप्शन है फतेहपुर, सुजानपुर, नूरपुर, नारकंडा। तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सुजानपुर। ठीक है जी, और सुजानपुर कहां पर स्थित है? तो ये आपका हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है जी, अच्छा आपसे पूछा जाए कि हिमाचल प्रदेश में वार मेमोरियल कहाँ लोकेटेड है, तो आपका आंसर होगा कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में, और दूसरा वार मेमोरियल हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में बनने जा रहा है। ठीक है, आपको ये सब फैक्ट याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलेर रियासत की स्थापना किसने की? तो बताया इसका आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हरिचंद जी ने। ठीक है जी, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरमौर रियासत का अंतिम शासक कौन था? Who was the last ruler of Sirmaur princely state? तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी राजेंद्र प्रकाश। ठीक है जी, और इसका फाउंडर कौन था? तो इसका फाउंडर था राजा रसालू। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नूरपुर का पुराना नाम क्या था? तो आपके ऑप्शन है बानेड़, देरोहा, किरग्राम, धमेरी। तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी धमेरी। ठीक है जी, यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर ए दिया है बनेड़, तो ये किसका पुराना नाम है? तो ये है सुंदरनगर का पुराना नाम, ठीक है। और किरग्राम है बैजनाथ का पुराना नाम, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भलौ घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मंडी, ठीक है जी। मंडी में और कौन सी इंपॉर्टेंट घाटियां हैं? तो यहां पर है आपकी चुहार और चौंतड़ा घाटी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी दिया है सिरमौर, तो सिरमौर में कौन सी इंपॉर्टेंट घाटियां हैं? तो यहां पर है आपकी क्यारदादून घाटी और पोंटा घाटी, ठीक है जी। सोलन में आती है आपकी कुनियार और दून स्प्रून घाटी, ठीक है जी। और शिमला में कौन सी इंपॉर्टेंट घाटियां है? तो शिमला में आती है आपकी पब्बर और रोहड़ू घाटी, ठीक है जी। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Bhadal glacier is situated in which district of HP? Bhadal हिमनद हिमाचल प्रदेश की किस जिले में स्थित है? तो आपके ऑप्शन है किन्नौर, कांगड़ा, कुल्लू, लाहौल स्पीति। तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कांगड़ा, ठीक है जी। और यहां से कौन सी रिवर ओरिजिनेट होती है? तो यहां से होती है आपकी रावी रिवर ओरिजिनेट। तो भादल और तांतगिरी ग्लेशियर रावी रिवर को ओरिजिनेट करते हैं, ठीक है जी। हर एग्जाम में आपसे रिवर से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको हर रिवर के वैदिक नाम और संस्कृत नाम और उनका ओरिजिनेट प्लेस याद होना चाहिए। तो आपका क्वेश्चन है चिनाब नदी का वैदिक नाम क्या है? तो बताया इसका आंसर क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अस्किनी, ठीक है जी। और इसका संस्कृत नाम क्या है? तो इसका संस्कृत नाम है चंद्रभागा, ठीक है। और ये ओरिजिनेट होती है लाहौल स्पीति में बारालाचा ग्लेशियर से, ठीक है जी। ऑप्शन नंबर ए दिया है अर्जिकिया। तो अर्जिकिया किसका वैदिक नाम है? तो ये है आपका व्यास का, ठीक है। और व्यास का संस्कृत नाम क्या है? इसका संस्कृत नाम है विपाशा, ठीक है जी। और व्यास रिवर कहां से ओरिजिनेट होती है बताइए? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, व्यास रिवर कहां से ओरिजिनेट होती है, ठीक है जी। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका पुरुषणी। तो पुरुषणी किसका वैदिक नाम है? तो ये है आपका रावी रिवर का, ठीक है। और इसका संस्कृत नाम क्या है? इसका संस्कृत नाम है इरावती। और हमने अभी डिस्कस किया कि रावी रिवर कांगड़ा में बड़ा भंगाल से ओरिजिनेट होती है, ठीक है जी। ऑप्शन नंबर डी दिया है कालिंदी। तो ये किसका संस्कृत नाम है? तो ये है आपका यमुना रिवर का, ठीक है। और ये कहां से ओरिजिनेट होती है? तो ये होती है आपकी यमुनोत्री कुंड से, ठीक है जी। तो ये ऐसे दोस्तों हमारे आज के most important question. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना ना भूले और साथ ही में अपनी फीडबैक जरूर दे कि आपको ये MOCK TEST कैसा लगा। सो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।